जय हिंद मित्रों। बड़ा अच्छा लग रहा है आपसे मिलकर और बहुत दिनों बाद आज मुलाकात हो रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और साथ ही साथ मैं हर उस साथी से बात कर रहा हूँ जिन साथियों से मैं लगातार बात करता रहा हूँ। सब सब सबसे पहले मैं अपना परिचय दूँ, मेरा नाम अमित गुप्ता है। आरसीएम बिजनेस में फाउंडर एमरल्ड का खूबसूरत मुकाम उस पर हूँ और साथ ही साथ अपने कुछ साथियों को लगातार आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। हिंदुस्तान में जो आरसीएम बिजनेस के उद्देश्य है, स्व स्वावलंबन, स्वास्थ्य रक्षा, नए भारत का निर्माण, इनको लेकर बहुत सारे साथियों को प्रेरित करते हैं आगे बढ़ने के लिए, उत्साहित करते हैं और लगातार इस अभियान के साथ अपने जीवन को जी रहे हैं। तो साथियों, एक अभी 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 एक साथी का मेरे पास फोन आया कि क्या करूं, इतनी सारी तकलीफें आ चुकी है, इतनी सारी बाधाएं मेरे रास्ते में आ रही है कि मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं, कैसे करूं, क्या करूं। तो साथियों, मुझे कहानी याद आ रही है, वो आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। हो सकता है कि वो कहानी आपको भी प्रेरित करे, आपको भी माहौल बदलने के लिए तैयार करे। एक साथी ने अभी मुझे फ़ोन किया कि मैं पिछले माह कुछ कर नहीं पाया, मेरी टीम में लोग काम नहीं कर रहे हैं, माहौल ऐसा हो रहा है, लोगों के पास पैसा नहीं है, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, किस तरह से लोगों को आगे बढ़ाएंगे। और हम लोग लगातार महा सितंबर मिशन एनिवर्सरी के लक्ष्यों को लेकर काम कर रहे हैं। तो एक स्टोरी मुझे याद आ रही है कि एक बार ऐसा होता है कि एक पिता अपने बच्चे को शिक्षा देने के लिए, एजुकेशन देने के लिए, जब बच्चा जो है वो भी इसी तरह की बात करता है कि मुझे ज़िंदगी में अब कोई प्यार नहीं रहा, कोई उत्साह नहीं रहा, कोई उमंग नहीं रही, सब तरफ नेगेटिविटी ही नेगेटिविटी है। तो उस पिता जो है वो पिता अपने बच्चे को किचन में लेकर जाता है। वहाँ वो एक गर्म पानी का पॉट रखता है और उस गर्म पानी के पॉट के अंदर तीन अलग-अलग पॉट रखता है। एक पॉट के अंदर जब पानी गर्म हो जाता है उसके अंदर आलू रखता है, एक पॉट में एग रखता है, अंडा रखता है और एक पॉट में वो कॉफ़ी डाल देता है। अब होता क्या है साथियों, चमत्कार होता है, आपको सभी को पता होगा कि आलू जो है, जो कड़क था, वो जैसे ही गर्म पानी के अंदर डाला गया, वो धीरे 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 उस आलू ने रिएक्ट करना शुरू किया और आलू जब गर्म पानी से बाहर निकला तो वो नरम मुलायम हो चुका था। जो एग अंडा डाला गया था, वो अंडा उस गर्म पानी के प्रभाव से, जो कि थोड़ा अंदर से मुलायम था उस वक्त, लेकिन जैसे ही गर्म पानी का प्रभाव उस पर आया वो अंदर से कड़क हो गया, मजबूत हो गया। लेकिन कॉफ़ी ने क्या किया, कॉफ़ी ने उस पानी का रंग ही बदल दिया। तो उस पिता ने अपने पुत्र को कहा कि बेटा देखो, आपके सामने चुनौतियां जब भी आती है, जब आप कठोर परिस्थिति में उतरते हैं तो आपके पास ऑप्शन है।
आप आलू जैसे मुलायम बन जाओ जब कठोर परिस्थिति आती है, मतलब आप कमज़ोर बन जाओ, या फिर आप अंडे जैसे कड़क बन जाओ, या फिर परिस्थितियों से भाग जाओ, या फिर आप उस परिस्थिति जो आपके पास आई है उस परिस्थिति को ही बदल दो, सारे माहौल को ही बदल दो, क्योंकि कॉफ़ी ने वैसा ही किया। और जब आप कॉफ़ी की खुशबू लेते हैं तो कैसी भीनी भीनी खुशबू आपको आ रही है बेटा। तो अब आप समझिए साथियों कि हमें क्या करना है। हमें कॉफ़ी जैसा उस पानी के रंग को बदल देना है, मतलब पूरे माहौल को बदल देना है। और जो लीडर होता है साथियों, जो माहौल बनाना जानता है, वो अपनी टीम को जिताना जानता है। तो मेरा यही आपसे रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि आज इस मंत्र को यहाँ से आप लेकर जाएँ, माहौल बनाइए। जिस तरह कॉफ़ी ने पानी का रंग बदला, उसी तरह से आप भी कॉफ़ी बनकर पूरे माहौल को बदल डालिए। और यकीन मानिए, माह सितंबर में बड़ी कामयाबी पूरी टीम को मिलेगी, हर एक साथी की पिन बदलेगी, क्योंकि पिन बदलने का है वादा, किया है हमने मजबूत इरादा। तो साथियों, मिशन एनिवर्सरी खास है, रचना इतिहास है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे फिर मिलेंगे। Thank you. जय आरसीएम, जय भारत।